नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का Let's Crack UPSC CSE Unacademy में आप है मेरे साथ मेरे नाम है सुमित और दोस्तों यहाँ पर हम शुरू करने जा रहे हैं अपने special session में आज जो कि 2024 के prelims के लिए oriented यहाँ पर sessions हमारे चल रहे हैं important जितने भी historical events हैं या फिर historical topics हैं उनको हम यहाँ पर cover कर रहे हैं और आज इसी series के अंदर हम stoop architecture को complete करेंगे इससे पहले हम already cave architecture को बहुत detail में कर चुके हैं जो कि आपके prelims और mains दोनों में आपको directly help करती हैं और उससे पहले हम temple architecture को भी cover कर चुके हैं कई बार temple architecture को लेकर जो students हैं उनको बहुत confusion होती है या तो पढ़ने में boring लगता है या फिर पढ़ते हैं तो समझ नहीं आता कुछ ऐसी terminologies देखने को मिलती हैं तो वो चीज आपकी confusion जो है वो सब दूर हो जाएगी अगर आप temple architecture पढ़ते हैं इस series में जो हम already इससे पहले दो वीडियो पहले cover कर चुके हैं उसके अलाबा cave architecture भी आप देख सकते हैं cave architecture भी बहुत detail में cover किया गया है और आज stoop architecture करेंगे जो सबसे ज़्यादा simplest और सबसे ज़्यादा छोटा topic है तो बहुत simple आज की class रहने वाली है बहुत छोटा topic है बहुत simple topic है लेकिन सबसे ज़्यादा important topic है चाहे prelims की बात करें या फिर mains की कभी भी आपसे stoop architecture पे question पूछ सकता है ठीक है तो history और art and culture दोनों को intersect करता है ये topic दोनों में आपको comment मिलेगा और 2023 में ही जिहां ताजे ताजे पेपर में अभी पिछले साल ही prelims के अंदर question पूछा गया है stoop architecture के उपर और दुबारा से कभी भी कभी भी पूछ सकता है mains में तो कई बार पूछ चुका है ठ अब आपको ये सारी statements अपनी आखों के सामने इनके जवाब मिलते हुए नजर आएंगे ठीक है तो इसका answer only two है ठीक है यहाँ पर ठीक है कहता है दो statement ठीक है यहाँ पर आपको सही सही देखने को मिलेगी second and third पहली statement गलत है कैसे वो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आगे ब CRT पढ़ाता हो और सारे basics clear करता हो जैसे कि खास तोर पर अगर कोई graduation में है दोस्त अगर कोई student graduation में है बिलकुल first year में और वो foundation अपने strong करना चाते हैं या फिर graduate भी हो चुके हैं job के साथ हैं और job के साथ पहले अपनी foundation static part में clear करना चाते हैं तो बहुत suitable और best course है बिलकुल य live अगर ये course लेना है इस course में सिर्फ और सिर्फ NCRT कवर की जाएंगी छटी से लेके बारवी तक की हर subject की मेरे साथ आप यहाँ पर history की NCRT करते हैं ठीक है और जब मेरे साथ आप history की NCRT यहाँ पर आप करेंगे तो आपकी एक foundation strong होगी basic सारे clear होंगे और उन NCRT को हम जिस class की NCRT है उस perspective से नहीं पढ़ते बलकि UPSC के perspective से हम उन NCRT को पढ़ते हैं ठीक है और एक foundation के साथ साथ जो UPSC के लिए required knowledge है उसके लिए आपको prepare किया जाता है तो जो inter linkage है UPSC और NCRT में वो जो gap है उसको यहाँ पर fill करने पर काफी जादा focus होता है ठीक है चलिए तो य CAPF का paper 2 मेरे खाल से आप descriptive paper के बारे में यहाँ पर अगर पूछना चा रहे है ठीक है तो फिर उसको भी देख लेंगे उसके बारे में चर्चा कर लेंगे descriptive paper जिसके अंदर मेरे खाल से आप descriptive paper की ही बात करें एक बार clear करेंगे ठीक है चलिए तो इस batch को आप देख सकते हैं य ancient history, medieval और modern history का 2024 के UPSC Prelims exam के लिए जिसके अंदर हम तीनो history के parts जो है complete कर रहे है crash course की form में और plus course में भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं अगर आप NCRT का batch join करते हैं तो code लगाना होगा SMK live और यहाँ पर पूरी detail में NCRT उसको हम cover करेंगे साथ ही में Unacademy के साथ आप single subscription के अंदर single subscription के अंदर काफी सारी आपको benefits मिलते हैं जैसे for example यहाँ पर आपको prelims GS oriented material मिलता है उसके अलावा crash course का भी access आपको मिलता है साथ ही में CSAT का access भी मिलता है जो बाकी institutes और बाकी जो institutes हैं वहाँ पर आपको अलग से लेना पड़ता है साथ में कभी भी quality enrichment program आएगा value addition program आएगा mains का तो उसके लिए भी यहाँ पर आपको same course से ही access मिल जाता है even आपको prelims और mains की test series के भी access मिलते हैं साथ ही में Republic के offer चल रहा है 50% discount आपको 2026 27 के batches के उपर यहाँ पर देखने को मिलता है साथ ही में आपका batch 6 महिने और extra valid रहेगा सभी top educators आपको यहाँ पर बढ़ाते हैं specifically prelims और mains दोनों aspects को exam के cover करता है mentorship भी आपको इसमें available है बस आपको code लगाना होगा SMK live अगर 25, 26, 27 तीनों में से कोई साभी course खरिजना है 25, 26, 27 का ठीक है same सारे benefits आपको मिलते है top educators बढ़ाते हैं और unacademy की तरफ से एक नया initiative अब आपको देखने को मिलता है जो की अभी तक एक gap था उसको fill कर दिया गया है जितने भी दोस्त English में प्योर English में medium of instruction भी English रहेगा यहाँ पर अगर courses लेना चाते हैं अनक एज में उनके लिए अब यहाँ पर एक best choice लेकर आया है सर्मद महराज सर आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे सर्मद महराज की सर्मद महराज सर की यहाँ पर leadership में आपको देखने को मिलेगा सारे courses यहाँ पर सभी subjects cover किये जाएंगे live classes होगी one to one down session होगे one on one mentorship होगी और यहाँ पर आपको code लगाना होगा SMK live तो जो भी दोस्त bilingual में comfortable नहीं होते हैं हिंदी में comfortable नहीं होते हैं pure English में यहाँ पर आप courses आपको देखने को मिलेंगे high quality courses उसके अलावा single subscription से आप सभी optional को explore कर सकते हैं यानि कि एक subscription से आप सभी optional को explore करके यह decide कर सकते हैं कौन सा optional आपके लिए suitable है तो जिन दोस्तों को confusion है कभी optional में उनके लिए best यहाँ पर example है कि एक subscription से कई optional को explore कर सकते हैं बस आपको code लगाना होगा SMK live तो अब यहाँ पर देखते हैं आखिर छूप का मतलब क्या होता है। जमीन से उभार उठी हुई कोई चीज इस तरह की जिसे अंडा कार शेप में कोई चीज है जिसके अंदर यहाँ पर burial remains यानि कि किसी मृत व्यक्ति के शरीर के अवशेश रखे जाते थे और स्टूप जैसी यानि कि जमीन से उब्री हुई किसी आकरती में रखे जाते थे और इसका जिक्र हमें रिग वैदिक जमाने से देखने को मिलता है तो पहली स्टेटमेंट जो आपने पड़ी थी 2023 के प्रि गए हैं तो बुद्धिजम में धार्मिक आस्था का केंदर बना स्टूप लेकिन वो बुद्धिस्ट ओरिजिन का नहीं है वो आपको रिगवेद के जमाने से देखने को मिलता है तो सही information आपको यहाँ पर मिलती है और question की जो 2023 का question था उसकी पहली statement गलत हो जाती है तो वै गए अपने पीक पर पहुँचते हुए आपको स्टूप आर्किटेक्चर नजर आता है और लगभग 84,000 स्टूप अकेले राजा अशोका के सामराज्ये के जमाने में बनाए गए तो आप देख सकते हैं स्टूप आर्किटेक्चर बुद्धिजम के जमाने में अपने पीक पर पहुँचा था और राजा अशोका ही नहीं उनके बाद बहुत सारे स्टूप और भी बनाए गए अलग-अलग फेजिज में गुपता काल में पोस्ट मौरियन फेज में अलग-अलग जमाने में बनाए गए लेकिन बहुत सारे स्टूप आज हमें नहीं दिखते हैं बह अतम बुद्ध की मृत्यू के बाद 9 स्टूप यहाँ पर बनाए गए थे जिन में उनके अवशेश आपको देखने को मिलते हैं। अर्किटेक्चर को रेपरेजन्ट नहीं करते हैं। यहाँ पर आपको और clear नजर आएगा इसके अलावा स्टूप के उपर आपको इस तरह की कुछ आकरती दिखेगी यहाँ से एक two dimensional में दिख रही है और यहाँ से three dimension में देखेंगे तो इस तरह से आपको एक box दिखेगा जालीदार ठीक है तो यहाँ पर यस्ति दिख गई और इस पर छत्र जैसे कुछ लगे होते है तो उसे छत्री कहा जाता है तो अंडा, हर्मिका, यह चड़ी जो है यह है यस्ति और यह है छत्री ठीक है इसके अलावा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इसे कहा जाता है जो रेलिंग है इसे कहा जाता है मेडी तो यहाँ पर तोरण आपको दीख रहे है तो इसके अलावा अगर यहाँ पर देखे तो स्टूप के चारों तरफ परिक्रमा करने के जगा भी आपको देखेगी यानि कि इसे कहते हैं प्रदक्षिना पाथ जैसे मंदिरों में होता है मंदिरों में गर्ब ग्रह के चारों तरफ घूमने की परिक्रमा करने की जगा आपको मिलती है सेम वैसा आपको स्टूप आर्किटेक्चर में भी जगा देखने को मिलेगी परिक्रमा करने के लिए इसे कहते हैं प्रदक्षिना पात ठीक है चलिए आब अगर यहाँ पर देख़ें स्टूप के फीचर क्या है कहता है जो स्टूप का कोर है यानि कि अंदर का जो कोर पार्ट है अंडा के अंदर का यह किससे बना होता है अन-burned ब्रिक्स से यानि कि यह वो इइटे होती है जो पूरी तरह से आग में नहीं पकाई हुई होती ह ठीक है उसके अलावा जो outer surface है यह जो outer surface है ठीक है outer surface यह आपको देखने को मिलेगा किस से बना होता है यह जलीवी इंटो से यानि कि यह solid part होता है और एक तरह से मजबूत part होता है जलीवी जो इंटे होती है वो durable होती है लंबे समय तक टिकती है तो कोई भी architecture अगर जलीवी इ से बना हुआ है तो इसके अपर बाद में plaster भी किया जाता है ठीक है तो इसके अपर thick layer of plaster मिलेगा जो कि इसको और ज़्यादा durability देती है ठीक है उसके अलावा मेड़ी और तोरन पर ठीक है मेड़ी और तोरन पर यानि कि gateway आपको sculptures मूर्तिया नजर आती है सजावट के लिए decoration के लिए और ये आपको देखने को मिलेंगे किस तरह के लकड़ी के structure देखने को मिलेंगे ये जो हमने architecture पढ़ा स्टूप का ये सभी स्टूप का जो architecture है अपने peak पर पहुँचता है मौरियन काल के अंदर और मौरियन काल में खास्तोर पर राजा अशोका के जमाने में स्टूप भारी मातरा में बनाये जाते हैं जिसका आपको example देखने को मिलेगा मौरियन जमाने के स्टूप का वो है एक सांची स्टूपा जो की राजा अशोका के द्वारा ही बनवाये गया था और एक आपको मिलेगा पिपरवा स्टूप जो की oldest स्टूप आपको देखने क मिलता है ठीक है और इसमें आप यहाँ पर फीचर्स देख सकते हैं ठीक है यहाँ पर आपको हर्मिका दिखती है यस्ती छत्र तोरण अंड प्रदश्चना पाथ आपको यहाँ पर देखने को मिलता है ठीक है उसके अलावा मेधी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है और स इसी देवी देवता की होती थी या कौन सी और मूर्तियां होती थी तो डेकोरेशन के लिए तोरण और मेढ़ी पर आपको मूर्तियां जो मिलेंगी वो यक्ष और यक्षी या फिर यक्षिनी या फिर यक्षी की आपको मूर्तियां देखने को मिलती है यह यक्षिनी यानि कि हिंदुइजम और बुद्धिजम ये जो देवी देवता है यक्ष और यक्षी ये आपको जैनिजम, बुद्धिजम और हिंदुइजम तीनों में आपको common नजर आते हैं तो हमने अभी जो पढ़ा है स्टूप आर्किटेक्चर ये पढ़ा है मौरियन काल का आपको क्या करना है एक्षाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह से कैटेगराइज करके लिखना है कि स्टूप आर्किटेक्चर पहली आपको पता चल गया origin कौन सा है उसके बाद आपको मौरियन जमाने का आर्किटेक्चर पढ़ना है उसके बाद आपको पोस्ट मौरियन जमाने का पढ़ना है और फिर उसके बाद आपको गुपता काल का और अगर कोई पोस्ट गुपता काल का अगर है तो उसको भी यहाँ पर देख लेंगे तो हिस्ट्री में अलग-अलग समय पे स्टूप कैसे बन रहे थे वो आपको देखने है और साथ में उनके एक्जामपल आपको एक दो याद करने है बहुत जादा फर्क नहीं है स्टूप अर्किटेक्चर में जो एक बार मौरेन काल में शुरू हुए थे लग-भग वैसे ही आपको आगे भी देखने को मिलते है तो मौरेन काल का एक और स्टूप जो है जो 1998 में डिस्कवर किया गया बिहार के अंदर तो बिहार के पटना सिटी से 110 किलोमेटर दूर केसरिया में एक स्टूप मिला जो की बहुत लंबे समय तक लग-भग हो चुका था पेड़ पौधे इसके उपर उग चुके थे लेकिन इसको 1998 में इसको यहाँ पर आर्केलोजिस ने खोजा और ये एक बहुत बड़ा स्टूप है और दुनिया का सबसे बड़े स्टूपों में इसकी गिंती यहाँ पर होती है आप देख सकते हैं यहाँ पर एक छोटा सा मंदिर बना हुआ है और लोग भी कितने छोटे स्टूप के आगे निज़र आ रहे हैं हो सकता है यह स्टूप डैमेज हो गया और इससे भी जादा उची इसकी हो सकता है हाइट हो जो यह स्टूप आपको डैमेज दिख रहा है हो सकता है यह और भी विशाल यहाँ पर हो तो यह जो स्टूप है बिहार के केसरिया में जो डिसकावर हुआ बताया जाता है कि यह मौरियन जमाने का स्टूप है तो केसरिया में भी आपको स्टूप मिलेगा मौरियन जमाने का और हो सकता है ऐसे बहुत सारे स्टूप है जो अभी तक डिसकवर भी नहीं हुए है और हजारों सालों से वो सकता है जमीन में पेड़ पौधों में मिट्टी के टीलों में दफन हो चुके हो क्योंकि 84,000 स्टूप एक जमाने में बनाए गए थे तो 84,000 एक बहुत बड़ा आकड़ा होता है ठीक है चलिए उसके अलाबा पोस्ट मौरियन फेज के स्टूप पोस्ट मौरियन फेज कौनसा जमाना है ये वो जमाना है जब मौरियन सामराज्य का अंत होता है एक सो पिचासी बीसी में आखरी मौरियन शासक ब्रिहद्रत की हत्या कर दी जाती है और फिर जब तक गुपता सामराज्य नहीं आता है अगर प्रिसाइजली बोले तो 275 एडी में गुपता सामराज्य की शुरूआत होती है 275 एडी में ये जो जमाना है मौरियन काल के खत्म होने का और गुपता काल के शुरू होने का बीच का जमाना इसको कहते हैं पोस्ट मौरियन फेज और यहाँ से गुपता सामराज्य शुरू हो जाएगा लगबग 580 तक गुपता सामराज्य चलेगा फिर देखेंगे गुपता सामराज्य के जमाने में कौन कौन से स्टूप बने थे important उनके example याद करेंगे पोस्ट मौरियन फेज में कहता है कि यहाँ पर स्टूप जो है बड़े हो गए और और ज्यादा सजीले और ज्यादा उन पर decoration का काम होने लगा stone जो है वो यहाँ पर इस्तमाल होने लगा ज्यादतर लकडी और इटो की जगा stone का पत्थरों का इस्तमाल होने लगा और यहाँ पर जो तोरन थे तोरन के उपर आपको hellenistic influence देखने को मिलेगा hellenistic influence मतलब hellenistic influence का मतलब है Greek architecture का या Greek art का Greek art and culture का influence आपको hellenistic feature के रूप में देखने को मिलता है तो जहाँ पर भी यह शब्द इस्तमाल हो जाए hellenistic feature Hellenistic Feature का मतलब होता है Greek Art and Culture का Influence इसका example क्या है भरहुत स्थूपा मध्यपरदेश तो Post-Maurian Phase के जमाने का जो example है उसे याद करेंगे वो क्या है भरहुत स्थूपा Paper के अंदर आप से question पूछ सकता है स्थूप आर्किटेक्चर पर और बाद में बोल देगा कि भरहुत स्थूपा जो है ये मौरियन जमाने के स्थूप आर्किटेक्चर का example है आपको पता होना चाहिए कि ये Post-Maurian जमाने का example है और आप यहाँ पर साफ देख सकते हैं stone का इस्तमाल अगर इस स्थूप को आप देखेंगे काफी rough इसका structure लगता है तो यहाँ साफ पत्थरों की इटों का इस्तमाल देखने को मिल रहा है पत्थरों की इटों के आकार मिशेप में यहाँ पर सब कुछ चाहे तोरन हो और उतना विशाल नहीं है जितना आपको साची स्थूप यहाँ पर देखने को मिलता है और साची स्थूप में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इटों का इस्तमाल आपको देखने को मिलता है और ये भी पोस्ट मॉरेयन जमाने का एक स्टूप है जो की आपको कहां पर मिलता है काबुल से लगभग 22 किनोमेटर दूर गुल्दरा में अफगानिस्तान में तो अफगानिस्तान से लेकर मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश इसके अलबा साउथ इंडिया में आंधरा प्र इस तरह से आपको देखने को मिलता है गुल्दरा स्टूप जो की एक सॉलिड मास का बना है यानि कि अंदर से खोकला नहीं है पूरा एक सॉलिड स्क्रक्चर है ठीक है और ये काफी बड़ा स्टूप है और ये बताया जाता है पोस्ट मॉर्यन फेज में राजा कनिश्क के जमाने में यहाँ पर इसको बनाया गया था क्योंकि यहाँ पर सिक्के मिले हैं सोने के और वो सिक्के जो है राजा कनिश्क के जो पिताजी है ठीक है उनके पर आधारित है ठीक है तो यहाँ पर वीमा कज़फीस जो राजा कनिश्क के पिताजी थे उनके उपर आधारित सि वह से famous बरहुत stoop. ऐ है चलिए अब अगर यहां पर बात करें post morning face के बाद हम किने पढ़ेंगे जाहिर सी बात है post morning के बाद हम गुपता सामराज्य के जमाने के stoop architecture को पढ़ेंगे और गुपता जमाने का stoop architecture में दो एक्जामपल आपको याद रखने हैं एक है धामेक स्टूप, ठीक है, तो धामेक स्टूप भी अच्छा खासा बड़ा है, यह बिलकुल ऐसा है जैसे उल्टी, उल्टा बेल रखी हो, कोई, जैसे घंटा होता है उसे उल्टा रखा हो, इस तरह से inverted bell shape में आपको देखने को मिलता है इसके अलावा एक और स्टूप है गुपता जमाने का famous, वो है चोखंडी स्टूप ठीक है, तो चोखंडी स्टूप को याद रखेंगे, गुपता जमाने का स्टूप है, ठीक है, यह आपको सारनात में देखने को मिलता है वारा नसी के पास, ठीक है तो यहाँ पर धामेक स्टूप जो है सारनात में, वारा नसी में और चोखंडी स्टूप आपको देखने को मिलता है यह भी आपको वारा नसी के पास देखने को मिलता है, गुपता जमाने का और गुपता जमाने में जो स्टूप architecture है उसमें थोड़ी गिरावट देखने को मिलती है ठीक है इसमें थोड़ी गिरावट देखने को मिलती है और ये जो चौखंडी स्थूप है ये famous इसलिए है क्योंकि इसके उपर ये जो octagonal shape ठीक है ये जो ये जो octagonal shape ठीक है अश्ट भुज आकरती में ये जो building बनी है इस स्थूप के उपर ये दरसल बनाई गई थी हुमायू जब यहाँ पर visit करते हैं ठीक है हुमायू की visit को commemorate करने के लिए उसकी उनकी visit को mark करने के लिए ये octagonal building बनाई गई थी चोखंडी स्थूप पर जो कि गुपता जमाने का स्थूप है तो mauren जमाने का शांची स्थूप याद रखेंगे ठीक है फिपरवा याद रखेंगे उसके अलावा post-morean जमाने का भरहुत स्थूप और गुपता जमाने का चौकंडी स्टूप और गुपता जमाने का धामेक स्टूप एक-एक सामराज्य के जमाने के स्टूप आपको पता होने चाहिए इसके अलावा कुछ जो जनरली हमारे जनरली आपको बुक्स में और अलग-अलग जगाहों पर जिनका नाम नहीं मिलता है जैसे कि यहाँ पर गुल्दरा स्टूप इसको भी याद रखेंगे अफगानिस्तान में मिलता है अब यहाँ पर हम देखते हैं भारत में जो स्टूप आर्किटेक्चर जो है उसका विदेश में या फिर उसका बाकी जगाहों पर क्या इंफ्लूइंस रहता है आप जानते हैं कि श्रीलंका के अंदर भी राजा अशोका के जमाने में बुद्धिजम जो है उसका परचार परसार होता है और श्रिलंका के अंदर भी बुद्धिसम पहुचता है श्रिलंका में बुद्धिसम पहुचता है तो वहाँ पर भी आज भी large scale पर बुद्धिसम practice किया जाता है और वहाँ पर भी stoop architecture बनते हुए आपको नजर आएंगे और यहाँ पर एक जो stoop है यहाँ पर आपको स्टूप देखने को मिलेगा दुनिया का सबसे tallest स्टूप स्टूप आपको 400 फीट का हाइट में 400 फीट का स्टूप आपको जो देखने को मिलता है यह हमें श्रिलंका में देखने को मिलता है जिसका नाम है जेट वनराम स्टूप जेट वनराम स्टूप आपको बुद्धिस्ट स्टूप है जो कि श्रिलंका में देखने को मिलता है जेट वनराम मौनिस्टी के अंदर ये यूनेस्को की वर्ल्ड हरिटेट साइट है और ये दुनिया का तीसरा सबसे उचा स्ट्रक्चर है आफ्टर दी पिरामिट ऑफ गीजा एंड पिरामिट ऑफ कफारे ठीक है? खफरे पिरामिट ऑफ खफरे एंड पिरामिट ऑफ गीजा के बाद दुनिया का तीसरा सबसे उचा स्ट्रक्चर मिलेगा यानि कि जेट वरवनमा स्टूप तो एक इंपॉर्टन स्टूप है चार सो मीटर का दुनिया का स्टूप में सबसे उचा तॉलेस्ट स्टूप आपको देखने को मिलता है उसके अलावा यहाँ पर इंडोनेशिया की अगर बात करें तूप और साथ में छोटे छोटे बहुत सारे स्टूप नज़र आएंगे बहुत जादा सुंदर ये मंदिर है बुद्धिस्ट मंदिर है जो की एक टेंपल भी है और यहाँ पर स्टूप भी है इसके अलावा तांतरिक बुद्धिस्म के अंदर खास्तवार पर वज्र यान बुद्धिस्म के अंदर यहां पर मंडल एक आकरती बनाई जाती है उसका significance काफी होता है वो universe को दर्शाता है तो मंडल की आकरती भी आपको देखने को मिलेगी जो की इस तरह से होती है square इस तरह से square आकरती बीच में फिर circle तो यह उसी आकरती में मंडल की आकरती में बना है तो यह जो स्टूप है बोरो बुदूर का यह जो temple है इंडोनेशिया में यह मंदिर स्टूप और मंडल तीनों का mixture है ठीक है तीनों का mixture है और भारत की धरती के बाद योगकारा में आपक जावा में ठीक है इंडोनेशिया के अंदर नौर्थ वेस्ट आफ योगकारा करता जो इनकी सिटी है इसके पास ये एक बुद्धिस्ट मॉनिमेंट है जो कि एक युनिस्ट को साइट आपको देखने को मिलेगी लगभग एर्थ सेंचूरी के आसपास ये आपको बनता हु जो कि यहाँ पर कहता है गुपता और पोस्ट गुपता आर्किटेक्चर से इंफ्लूएंस आपको नजर आता है इसके अलावा बुद्धिस्ट स्थूप का और क्या महत्व है बुद्धिस्ट स्थूप जो बनते हैं इनके अंदर आपको देखने को मिलेगा कई बार स्थूप बनते हुए नजर आएंगे ठीक है बुद्धिस्ट जो विहार होते हैं यहाँ पर भी स्थूप नजर आते हैं जैसे फॉर एक्जामपल नालंदा विहार हुआ करता था एक बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी हुआ करता था नालंदा विश्विद्याले उसके अ अफशेश नहीं मिलते हैं तो ऐसी जगहाँ पर हमें जो आर्ट देखने को मिलती है ठीक है उससे inspired आर्ट आपको यॉरॉप के जो बैसिलिकास हैं बैसिलिकास क्या होते हैं यह यहां की आप कह सकते हैं पब्लिक बिल्डिंग्स होती है यॉरॉप के अंदर जो लॉक आउट का काम किया करती थी ठीक है चर्च प्लस लॉक आउट का काम करती थी पब्लिक बिल्डिंग्स होगा करती थी इनके अंदर जो मुजएक आर्ट दिखेगी यह भी स्टूप और चैत्य विहार से इंफ्लूएंस आर्ट मिलेगी उसके अलावा इसलामिक आर्किटेक्चर में जो आपको गुंबद दिखता है डॉम मस्जिद के उपर जो गुंबद दिखता है यह भी स्टूप आर्किटेक्चर से जो स्टूप का जो अंड है उससे inspired आर्किटेक्चर आपको देखने को मिलता है दरसल यह आर्किटेक्चर पहुँचता है भारत से इरानियन अम्पायर में पहुँचता है उस समय इरान में ससानिड अम्पायर हुआ करता था ठीक है ससानिन पर्शियन अम्पायर तो इरान के भारत से इरान के अम्पायर से होता हुआ बाइजैंटिन यानि की रोमन अंपायर से होता हुआ इसलामिक वर्ड में एंक्री लेता है जो स्टूप आर्किटेक्चर का अंडा वाला पार्ट है और यहाँ पर मस्जिदों के उपर आपको गुंबद नज़र आता है यह सोफिया मौस्क जो है इस्तानबुल में यहाँ आपको देखने को मिलती है इसमें भी आपको इस तरह का गुंबद नज़र आता है ठीक है तो किस तरह से भारत से इरान इरान से रोमन अंपायर रोमन अंपायर से इसलामिक वर्ड में एंक्री यहाँ पर लेता है तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को समझा स्टूप आर्किटेक्चर की कुछ ऐसी चीज़े भी यहाँ पर हमने जाने स्टूप को आप बता सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पर डेफिनिशन आपको देखने को मिलेगी कि स्टूप जो है वो एक तरह से ऐसे स्ट्रक्चर है जो की यहाँ पर रेलिक्स जो है ठीक है जो रेलिक्स है उनको होल्ड करते हैं और बरियल माउंट्स है यानि कि स्टूप आर्धी आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर विच हो इस दी बरियल माउंट्स एंग दी रेलिक्स ऑफ दी डेड आर कॉल्ड स्टूप ठीक है और यह आपको वैदिक जमाने से ही इस्तमाल होते हुए नजर आएंगे ठीक है ऐसे आप इसको एक लाइन में इस्तमाल कर सकते है ठीक है बिल्कुल जो डोम है डोम जो है उसको अंडा कहते है वो स्टूप आर्किटेक्चर में आपको देखने को मिलता है हागिया सोफिया की बिल्कुल यह मस्जिद आपको देखने को मिलेगी जिस पर डोम आपको पता होने चाहिए, features के साथ-साथ हर एक जमाने का, गुपता जमाने का, मौरिन जमाने का, पोस्ट मौरिन जमाने का, एक-एक example आपको याद होना चाहिए, ताकि paper में आप इसका answer कर पाए mains में, उसके अलबा prelims में आप पहचान पाए, पूच लेगा, ये वाला स्टूप इस जमाने का है तो बता देंगे, features पूचेगा तो features भी, अब आप यहाँ पर बता सकते हैं इस चित्र को बनाने की भी आपको practice करनी होगी, ठीक है, इस चित्र को बनाने की practice करनी होगी, ताकि आप यहाँ पर mains में चित्र बना सकें, बाकी components याद करेंगे, हर्मिका, मेडी, तोरन production अपात, यस्ता, छत्री सब याद कर लेंगे, ताकि prelims के अंदर पूचे, तो direct आप बता सकते हैं ठीक है, चलिए तो यहाँ पर दोस्तो I hope वीडियो अच्छी लगी, और हमने जितने भी तुरी समझे, आपको समझाई हूँ मिलते हैं, next class के अंदर तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे